दोस्तों आज है पाँच अप्रैल और आज होगा टीम रॉयल चैलेंजर बैंगलोर और टीम राजस्थान रॉयल्स के बीच महामुकाबला। वानखेड़े के मैदान पर दोनों ही टीमें आपस में भिड़ेंगी। आज की इस वीडियो में मैं आप सभी को बताऊंगा टीम रॉयल चैलेंजर बैंगलोर की क्या प्लेइंग इलेवन आज होने वाली है, किस प्लेइंग इलेवन के साथ में आरसीबी की टीम राजस्थान के सामने उतरेगी, साथ में आरसीबी की टीम की बड़ी अपडेट्स मैं आप सभी को दूंगा। मैक्सवेल मुकाबला खेलेंगे नहीं, इसके ऊपर फाइनल और ऑफिशियल अपडेट निकल कर आ चुकी है। क्या होंगे टॉप चार ओवरसीज आरसीबी की टीम के और क्या क्या चेंजेस आरसीबी की टीम आज की प्लेइंग इलेवन में करेगी, सभी डिटेल्स मैं आप सभी को बताऊंगा। तो अगर आप लोग आरसीबी की टीम के फैन हो तो वीडियो को आप लोग एंड तक जरूर देखिएगा।
दोस्तों इस आईपीएल सीजन में अपनी फैंटेसी टीम विंजो ऐप पर बना रहा हूं। विंजो ऐप को चलाना बहुत ईजी है और आप लोग यहां पर अच्छा पैसा जीत सकते हो। अभी तक आईपीएल में जितने भी मुकाबले हुए मैंने विंजो ऐप पर खेले और बहुत ही अच्छे पैसे मैंने जीते हैं। दोस्तों खास बात यह कि अगर आप लोगों को टीम बनाने में कंफ्यूजन हो रही है तो यहाँ पर आपको एक्सपर्ट देखने को मिल जाते हैं। आप लोगों को सिर्फ एक्सपर्ट की टीम चुननी है और आप लोग भी यहाँ पर पैसे जीत सकते हो।
आज आरसीबी और राजस्थान के मुकाबले में मैंने तो अपनी फैंटेसी टीम विंजो पर बना ली है।
आप लोग भी विंजो पर अपनी फैंटेसी टीम बनाइए और आप लोग अपनी विनिंग यहाँ पर पेटीएम और किसी भी यूपीआई के थ्रू बहुत ही ईजी से विड्रॉ भी कर सकते हो। अगर आप लोग अभी विंजो ऐप को डाउनलोड करते हो तो आपको पचास रुपए का कैश बोनस मिलेगा। तो देर किस बात की, आप लोग भी फटाफट विंजो ऐप को डाउनलोड कीजिए।
दोस्तों आरसीबी की टीम आज आईपीएल दो हज़ार बाईस में अपना तीसरा मुकाबला खेलेगी। लास्ट मुकाबला आरसीबी की टीम का केकेआर के अगेंस्ट हुआ, जिसमें आरसीबी की टीम को जीत मिल गई थी। लेकिन आज आरसीबी की टीम का मुकाबला राजस्थान रॉयल्स के अगेंस्ट होगा, जो कि आईपीएल दो हज़ार बाईस की अभी तक की बेस्ट टीम है। पॉइंट्स टेबल पे नंबर एक पे चल रही है। दो मुकाबले खेले और दोनों में ही राजस्थान की टीम को जीत मिली है और आज आरसीबी की टीम का सबसे मुश्किल मुकाबला होने वाला है। अब आरसीबी की टीम की टॉप अपडेट्स की बात कर लेते हैं जो कि आज निकल कर आई है और पहली अपडेट ग्लेन मैक्सवेल से जुड़ी है। क्या ग्लेन मैक्सवेल आज राजस्थान रॉयल्स के खिलाफ खेलेंगे? दोस्तों आप सभी को बता दें ग्लेन मैक्सवेल ने आरसीबी की टीम की ट्रेनिंग को ज्वाइन कर लिया है, प्रैक्टिस शुरू कर ली है और मैक्सवेल की आरसीबी की टीम की जर्सी में वीडियोस भी सामने निकल कर आ चुकी है। अब दोस्तों बात करें क्या ग्लेन मैक्सवेल आज मुकाबला खेलेंगे? आज के मुकाबले के लिए ग्लेन मैक्सवेल प्लेइंग इलेवन में सिलेक्शन के लिए अवेलेबल नहीं है। प्रैक्टिस इन्होंने जरूर शुरू कर दी है, लेकिन आप सभी को बता दें क्रिकेट ऑस्ट्रेलिया बोर्ड के जितने भी कॉन्ट्रैक्टेड प्लेयर हैं वो कोई भी मुकाबला पाँच अप्रैल से पहले नहीं खेल सकते, क्योंकि पाँच अप्रैल को ऑस्ट्रेलिया और पाकिस्तान की सीरीज खत्म होगी। तो ऐसे में पाँच अप्रैल से पहले ये सभी खिलाड़ी कोई भी मुकाबला नहीं खेल सकते। तो मैक्सवेल आज के मुकाबले के लिए अवेलेबल नहीं है। नौ अप्रैल को आरसीबी की टीम मुंबई इंडियंस के अगेंस्ट भिड़ेंगी, उस मुकाबले के लिए मैक्सवेल अवेलेबल हो जाएंगे।
दोस्तों मैं आपको बताना चाहूंगा इंडिया की number one gaming platform Ready Anna के बारे में। ये दो हज़ार दस से यहाँ बने हुए हैं। क्रिकेट, फुटबॉल जैसे एक सौ पचास प्लस गेम खेलकर आप यहाँ पर लाखों रुपए जीत सकते हो। इनकी इंडिया में सौ से भी ज्यादा ब्रांचेस है और ये फर्स्ट ऐसा प्लेटफॉर्म है जहाँ पर आपको ट्वेंटी फोर सेवन का विड्रॉवल मिलता है। इनके टेलीग्राम और व्हाट्सएप कॉन्टैक्ट की डिटेल्स आपको नीचे मिल जाएगी, जहाँ पर आपको ज्वाइन करने पर बहुत सारा बोनस भी मिलेगा। तो अभी आप लोग ज्वाइन कीजिए रेडी अन्ना।
अब दोस्तों बात कर लें यहाँ पर आरसीबी की टीम की प्लेइंग इलेवन की, तो सबसे पहले हम चार ओवरसीज़ प्लेयर की बात करते हैं। तो आप लोगों को ओवरसीज़ प्लेयर में कोई भी बदलाव देखने को नहीं मिलेगा, वही चार ओवरसीज़ आपको दिखेंगे, Faf du Plessis, Sherfane Rutherford, Wanindu Hasaranga और डेविड विली। यही चार ओवरसीज़ भी आज यानी कि राजस्थान रॉयल्स के अगेंस्ट खेलेंगे।
अब हम लोग प्लेइंग इलेवन की बात कर ले तो ओपनिंग करते हुए फाफ डु प्लेसिस के साथ हम सभी को सुयश प्रभु देसाई नजर आ सकते हैं। नंबर तीन पर विराट कोहली, नंबर चार दिनेश कार्तिक, नंबर पाँच शरफन रदरफोर्ड, नंबर छः शाहबाज अहमद, नंबर सात डेविड विली, नंबर आठ वनिंदु हसरंगा, नंबर नौ हर्षल पटेल, नंबर दस सिद्धार्थ कौल और नंबर ग्यारह पर मोहम्मद सिराज हम सभी को आज यानी कि राजस्थान रॉयल्स के खिलाफ प्लेइंग इलेवन में खेलते हुए नजर आने वाले हैं। आप लोग दोस्तों comment करके बताइए आज आरसीबी और आरआर के मैच में आरसीबी की टीम का कौन से बल्लेबाज सबसे ज्यादा रन बनाएगा। आप लोग comment करके अपनी राय जरूर देना और आरसीबी की टीम के अपडेट्स के लिए आप लोग चैनल को सब्सक्राइब करिएगा, नोटिफिकेशन बेल को दबाइएगा। मिलते हैं दोस्तों अगली वीडियो में।